आज मैं आपके सामने maths का एक क्वेश्चन लेकर आई हूँ। क्वेश्चन क्या बोला, findthevalueofx, और यहाँ इक्वेशन दिया टू का टू माइनस टू का power minus x equal to x. तो चलिए क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो हमारा इक्वेशन क्या दिया है, टू का टू माइनस टू का power minus x equal to x, ये दिया हुआ है। ठीक है, पेज ऊपर करते हैं हम, ये हमारा दिया। अब हम यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, इसका साइन क्या है, प्लस है। ठीक है, तो हम इसको क्या कर यहाँ पर एल एच एस साइड में शिफ्ट कर देंगे और ये जो माइनस टू का पावर माइनस एक्स है इसको हम आर एच एस साइड में शिफ्ट कर देंगे। तो ये टू यहीं पे रहेगा, ये प्लस एक्स इधर आएगा तो माइनस एक्स हो जाएगा इक्वल टू, और ये माइनस टू का power minus R H S side में जाएगा तो टू का पावर माइनस एक्स हो जाएगा। ठीक है, ये आपको समझ में आया। अब ये हो जाएगा two minus x equal to, यहाँ पर आपका फॉर्मूला लगेगा पावर एंड एक्सपोनेंट का, क्या लगेगा कि अगर x का पावर माइनस एम है तो ये बराबर होता है वन अपॉन एक्स का पावर m। तो यहाँ पर क्या है, टू का पावर माइनस एक्स है तो ये हो जाएगा वन अपॉन टू का पावर एक्स। तो हम इसके जगह ये लिखेंगे वन अपॉन टू का पावर एक्स। ठीक है, अब इसको अपॉन वन कर दीजिए और कीजिए क्रॉस मल्टीप्लाई। ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा हमारा टू का पावर एक्स जो है ये किससे इंटू होगा, टू माइनस एक्स से इंटू होगा। तो टू का power x into two minus x equal to one जो है वन से इंटू होगा तो यहाँ पर वन हो जाएगा। और हम क्या लिख सकते हैं, two minus x dot into की जगह क्या लिखेंगे डॉट, और यहाँ पर टू का power x equal to one. इसको इक्वेशन फर्स्ट मानिए। इस इक्वेशन में हम मल्टीप्लाई वन अपॉन टू का power two on both side, on both side in equation first. Equation first में हम क्या करेंगे, दोनों साइड वन का वन अपॉन टू का पावर टू इंटू करेंगे। तो पहले इक्वेशन फर्स्ट लिखिए। इक्वेशन फर्स्ट हमारा क्या है, two minus x dot two का power x equal to one. हमने क्या कहा, वन अपॉन टू का पावर टू ये मल्टीप्लाई करना है दोनों साइड, तो दोनों साइड आप इस तरीके से इंटू कर दीजिए। ठीक है, तो ये हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा आपका वन अपॉन फोर हो जाएगा। ठीक है, अच्छा ये क्या है, टू माइनस एक्स डॉट ये क्या है, टू का पावर एक्स। ठीक है, अब यहाँ पे आपका फॉर्मूला लगेगा पावर एंड एक्सपोनेंट का, क्या लगेगा कि वन अपॉन एक्स का पावर एम है तो ये बराबर होता है एक्स का पावर माइनस एम। यहाँ पर क्या है, वन अपॉन टू का पावर टू है तो ये ऊपर जाएगा तो टू का पावर माइनस टू हो जाएगा। तो हम यहाँ पर इसकी जगह क्या लिखेंगे, टू का पावर माइनस टू लिखेंगे। ठीक है, ये आपको समझ में आया, इक्वल टू ये क्या है वन अपॉन फोर। ये आपको समझ में आया। पेज ऊपर करते हैं। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पर आपका पावर एंड एक्सपोनेंट का फॉर्मूला यूज होगा। कौन सा फॉर्मूला, कि x का पावर m है डॉट x का पावर n है तो ये बराबर होगा x और ये दोनों पावर जो है ऐड हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमारा क्या है, टू का पावर x है डॉट टू का पावर माइनस टू, तो ये बराबर हो जाएगा टू और ये x और ये माइनस टू आपस में ऐड हो जाएंगे।
ठीक है। तो ये हो जाएगा टू एक्स और ये प्लस माइनस माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या है, टू माइनस एक्स डॉट, यहाँ पे फॉर्मूला लगाए तो क्या आ रहा है, टू का पावर एक्स माइनस टू, ठीक है, equal to one upon four. ये आपको समझ में आया। अब हम यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, यहाँ पर टू का पावर क्या है, एक्स माइनस टू है और यहाँ पे क्या है, टू माइनस एक्स है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको इक्वेशन सेकंड मानिए और यहाँ पर हम मल्टीप्लाई करेंगे, multiply minus on both sides in equation second, ठीक है। तो पहले इक्वेशन सेकंड लिखिए क्या है, टू माइनस एक्स डॉट टू का power x minus two equal to one upon four. हमने क्या करना, माइनस मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करना है, तो माइनस दोनों साइड लगा दीजिए। इस तरह से हम क्यों कर रहे हैं सेट, हमें यहाँ पर लैम्बर्ट डब्ल्यू फंक्शन फार्मूला यूज करना है, तो इसीलिए ये सब यहाँ पर किया जा रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स माइनस टू, ठीक है, डॉट टू, और ये क्या है, x minus two equal to minus one upon four. यह है आपको समझ में, ठीक है। अब हम यहाँ पे आ, आ, आगे क्या करेंगे, ये जो टू है ना, इस टू की जगह हम क्या लिखेंगे, टू की जगह लिखेंगे E L N two. Formula क्या है हमारा, A equal to E L N A, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्या है, एक्स माइनस टू डॉट, इस टू की जगह हम क्या लिखेंगे यहाँ पर E L N two, E L N two, ठीक है, ये हो गया। और इसके बाद ये पावर है तो यहाँ पर पावर लगाइए, equal to minus one upon four, ठीक है। तो ये क्या है, एक्स माइनस टू डॉट, अब यहाँ पे देखिए आपका फॉर्मूला यूज होगा, पावर एंड एक्सपोनेंट का क्या यूज होगा कि अगर x का पावर m है, होल ब्रैकेट पावर n है, तो ये बराबर होगा x m dot n, ठीक है। तो कंपेयर कीजिए, यहाँ पर ये x है, यहाँ पर x की जगह क्या है, e है, ये एल एन टू आप इसको m समझिए और इसको आप n समझिए, ठीक है। तो डॉट यहाँ पे लगा दिया, पेज थोड़ा ऊपर करते हैं, तो यहाँ पे हमें फॉर्मूला लगाना है। तो देखिए फॉर्मूला क्या है, x, x हमारा क्या है यहाँ पर, x हमारा ये e है, तो e लिखिए। फिर क्या है m, m हमारा क्या है, एल एन टू है, एल एन टू। फिर क्या है, डॉट है, डॉट लगाइए। फिर ये क्या है, n, n हमारा क्या है, x minus two है, तो ब्रैकेट में ऐसे लिखा रहेगा, ठीक है, equal to minus one upon four. ये आपको समझ में आया, पेज ऊपर करते हैं। अब उसके बाद देखिए क्या करेंगे, ये है हमारा x minus two dot E, यहाँ पे क्या है, इंटू का साइन है, तो ये x माइनस टू पहले लिख दीजिए और ये एल एन टू बाद में लिख दीजिए, equal to minus one upon four, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पर ई का जो, ये जो ई है, इसका पावर क्या है, इसका पावर ये है, तो सेम ये टर्म यहाँ पर भी होना चाहिए, है नहीं है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए ये एक्स माइनस टू यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, पर ये नहीं है एल एन टू, यहाँ पे एल एन टू होना चाहिए। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एल एन टू जो है मल्टीप्लाई एल एन टू, इसको इक्वेशन आप थर्ड मानिए, on both side, in equation third, ठीक है। तो हम यहाँ पे हमारा इक्वेशन थर्ड क्या है, पहले लिखिए x minus two dot e का power x minus two L N two equal to minus one upon four. क्या मल्टीप्लाई करना है, एल एन टू, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से एल एन टू इंटू कर दीजिए दोनों साइड, ये हो गया एल एन टू दोनों। तो अब देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये इन, इनके बीच में क्या है, इंटू का साइन है, तो पहले एक्स माइनस टू पहले लिखिए और ये एल एन टू हम बाद में भी लिख सकते हैं और इंटू लगाने की जरूरत नहीं है, डॉट ये क्या है, ई का power x minus two L N two equal to ये क्या हो जाएगा आपका minus L N two upon four, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर ई का पावर क्या है, x minus two L N two, same यहाँ पर भी है, सेम है। तो अब हम क्या करेंगे, apply Lambert W function on both side, ठीक है, इन इक्वेशन फोर्थ। तो पहले इक्वेशन फोर क्या है, x minus two L N two dot e, ये है x minus two L N two equal to minus L N two upon four. क्या करना है हमको यहाँ पर, डब्लू अप्लाई करना है, तो पहले ऐसे ब्रैकेट लगाइए। अब यहाँ पे आप लैम्बर्ट डब्लू फंक्शन इस तरीके से लिखिए, ठीक है, अप्लाई दोनों साइड हमने लगा दिया। अब इसके आगे देखिए हमें यहाँ पे क्या करना है, लैम्बर्ट डब्लू फंक्शन का जो मेन फॉर्मूला वो क्या है, डब्लू फिर ए डॉट ई का पावर ए, ये है। आप कंपेयर कीजिए, कंपेयर कंपेयर करिए, तो कंपेयर करेंगे तो ये ए है, ए की जगह आपका ये है, फिर ये ए है, यहाँ पर भी ए है, ये ए है तो ए की जगह आपका ये है, तो यहाँ पर ए जो है ना ये है, ये है ए, ये भी देखिए ये भी ए है, सेम सेम टर्म है ना, जो ई का पावर है वही सेम यहाँ पर भी है। तो ये किसके बराबर होता है, Lambert W function. Lambert W function यहाँ पर इसको मैं इरेज कर दूँ, यहाँ पर मैं इसको पहले इरेज कर दूँ, ये इतना मैं इरेज कर देती हूँ, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया, लैम्बर्ट डब्ल्यू फंक्शन क्या कहता है, डब्ल्यू ए डॉट ए का पावर ए जो है ए के बराबर होता है। तो ए, ए हमारा क्या है, ए हमारा ये है, तो ए क्या है, ये है, देखिए ये, तो इसको लिखिए x minus two L N two, ठीक है। तो ये पूरा एल एच एस इसके बराबर हो गया, ठीक है, इक्वल टू ये क्या है डब्ल्यू और ये क्या है minus L N two upon four, ठीक है। तो हमारा तो एल एच एस में फॉर्मूला लग गया। अब जो आर एच एस है ना, आर एच एस में भी हम यही फॉर्मूला यूज करेंगे, आर एच एस को भी हम लैम्बर्ट डब्ल्यू फंक्शन में के फॉर्मूले में सेट करेंगे। तो ये क्या है x minus two L N two equal to W के माइनस, अब देखिए क्या एल एन टू है अपॉन फोर, इसमें हम क्या करेंगे फोर अपॉन फोर तो इंटू कर सकते हैं, ठीक है। वैसे भी ये फोर फोर कैंसिल हो जाएगा, तो ये आया x minus two L N two equal to W. अब ये क्या हो जाएगा, न्यूमरेटर हमारा क्या है ये है, तो ये हो जाएगा minus four L N two upon denominator क्या है फोर इंटू फोर सिक्सटीन, ये हुआ हमारे पास, ठीक है। पेज ऊपर करते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा x minus two L N two equal to W, ये क्या है minus four L N two, ठीक है, ये क्या है सिक्सटीन है, वन अपॉन में है तो इसको ऐसे हम लिख सकते हैं equal to W minus four L N two into one upon इस सिक्सटीन की जगह, सिक्सटीन की जगह हम टू का पावर फोर लिख सकते हैं, तो यहाँ पर टू का पावर फोर लिख दिया, ठीक है। तो ये हो जाएगा x minus two L N two equal to W और ये क्या है minus four L N two, ठीक है, ये इंटू है, इंटू की जगह डॉट रहने दीजिए और इसमें फॉर्मूला लगेगा पावर एंड एक्सपोनेंट का, क्या लगेगा कि अगर वन अपॉन एक्स का पावर एम है तो ये बराबर होगा एक्स का पावर माइनस एम, ये क्या है वन अपॉन टू का पावर फोर है तो ये हो जाएगा टू का पावर माइनस फोर, तो इसके जगह हम ये लिखेंगे, ठीक है। तो इस पूरे के जगह हम क्या लिखेंगे, ये टू का पावर माइनस फोर, ठीक है, ये लिख दिया। पेज ऊपर करते हैं, ये आया हमारे पास, तो ये हो जाएगा हमारा x minus two L N two equal to W, ठीक है, minus four L N two dot, अब इस टू की जगह, इस टू की जगह हम क्या लिखेंगे, इस, इस टू की जगह हम लिखेंगे two equal to E L N two, formula कौन सा, A equal to E L N A, तो इस टू की जगह हम ई एल एन टू लिखेंगे, ई एल एन टू, और ये पावर माइनस फोर लगा है तो ऐसे करके आप पावर माइनस फोर लगा दीजिए और अब ये वाला ब्रैकेट लगा दीजिए, समझ में आया। तो ये हो जाएगा x minus two L N two equal to W, ठीक है। अब यहाँ पर ये ब्रैकेट लगाइए minus four L N two dot, अब देखिए यहाँ पे पावर एंड एक्सपोनेंट का फॉर्मूला यूज होगा इसमें, मैं बता दूं x का पावर m है और होल ब्रैकेट n है तो ये बराबर होता है x का पावर m dot n, ठीक है। तो ये हमारा x है और ये हमारा m है और ये हमारा n है, तो किसके बराबर है x, x हमारा क्या है, ये e है, फिर क्या है m, m हमारा क्या है एल एन टू है, एल एन टू डॉट ये क्या है n, n हमारा क्या है माइनस फोर है, ब्रैकेट क्लोज, ये वाला ब्रैकेट लगाइए, ठीक है। ये आपको समझ में आया। पेज ऊपर करते हैं तो ये हो जाएगा हमारा x minus two L N two equal to W और ये हो जाएगा minus four L N two dot E. अब देखिए यहाँ पर क्या है, इंटू का साइन है तो माइनस फोर पहले लिखिए और ये क्या है L N two bracket close, ठीक है, ये वाला ब्रैकेट लगा दीजिए। तो आपका जो आर एच एस है वो सेट है लैम्बर्ट डब्ल्यू फंक्शन में, कैसे डब्ल्यू फिर ए डॉट ए का पावर ए, ठीक है। कंपेयर कीजिए, कंपेयर करेंगे तो देखिए ए है, ए की जगह आपका ये है, ये ई है, ई की जगह ये है और ये ए है ना, ए की जगह आपका ये है, तो ये आपका ए है, ये आपका ए है, ठीक है। तो लैम्बर्ट डब्ल्यू फंक्शन में क्या होता है, मैं इसको यहाँ पे इरेज कर दूं, ये क्या हो जाएगा, ये पूरा आर एच एस, ये पूरा आर एच एस इसके बराबर हो जाएगा, किसके बराबर, माइनस फोर एल एन टू, ठीक है। यहाँ पर इंटू का साइन है, यहाँ पर इंटू का sign, L N two L N two cancel हो जाएगा। पेज ऊपर करते हैं तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, x minus two इक्वल टू क्या बच रहा है, माइनस फोर, और x की वैल्यू क्या होगी, ये माइनस फोर यहीं पे रहने दीजिए, माइनस टू इधर शिफ्ट कर देंगे तो प्लस टू हो जाएगा और माइनस टू। तो हमारे पास x की वैल्यू क्या आई, माइनस टू। तो चलिए अब चेक करके भी देख लेते हैं हम कि ये जो वैल्यू आई है x की सही भी है कि नहीं। तो हमारा क्वेश्चन क्या था, हमारा क्वेश्चन है टू माइनस टू का power minus x equal to x, ये है, ठीक है, जिसमें ये हमारा एल एच एस है और ये हमारा आर एच एस है। तो एल एच एस क्या है, टू माइनस टू, और ये क्या है, माइनस माइनस लगाइए, फिर ये क्या है, एक्स है, तो एक्स की जगह क्या रखेंगे हम, माइनस टू इक्वल टू ये क्या है, एक्स है, एक्स की जगह क्या रखेंगे, माइनस टू। तो ये हो जाएगा टू माइनस टू और ये माइनस माइनस प्लस, तो क्या बचेगा, टू हो जाएगा प्लस टू, तो टू माइनस ये क्या हो जाएगा, टू का पावर टू फोर, तो टू में से फोर के क्या बचा, माइनस टू। तो देखिए ये माइनस टू ये माइनस टू सेम है, तो एल एच एस और आर एच एस दोनों बराबर है, इसका मतलब x equal to minus two, ये आंसर सही है। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा।